हेलो दोस्तों, thoughts for growth चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हेक्टर गार्सिया और फ्रांसिस मिरेलस की लिखी किताब IKIGAI से 10 सबसे महत्वपूर्ण सीख। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला, सदा कार्य करते रहें और कभी भी सेवानिवृत्त ना हों। जो लोग अपना पसंदीदा काम करना बंद कर देते हैं वह अपने जीवन का उद्देश्य खो देते हैं। इसलिए आपको जो चीज़ें महत्वपूर्ण लगती है उन्हें करना जारी रखें। विकास करते रहना, दूसरों के काम में आने वाली वस्तुओं का निर्माण करते रहना और रिटायरमेंट की उम्र के बाद भी कुछ बड़ा काम करते रहना जारी रखिए। दूसरा, जल्दबाजी ना करें। हमेशा भागदौड़ और जल्दबाजी वाला जीवन लंबी आयु के लिए घातक है। एक पुरानी कहावत है कि धीमी गति से चलने पर आप दूर तक जा सकते हैं। जब हम बिना वजह की आने वाली जल्दबाजी को पीछे छोड़ देते हैं तो आने वाला समय जीवन को नया अर्थ देता है। तीसरा, पेट भरकर ना खाएं। अगर आप लंबी आयु तक जीना चाहते हैं तो कम खाना खाएं। पेट भरकर खाना खाने से अच्छा है कि आप अपनी क्षमता का 80% ही खाना खाएं। चौथा, अच्छा मित्र और परिवार। दोस्ती जैसी कोई अच्छी दवा नहीं है। चिंता को भगाने के लिए गपशप करें, एक दूसरे से बातचीत करें, सलाह लें और सलाह दें, मौज करें, स्वप्न देखें और खुलकर जीवन जिएं। पांचवा, अगले जन्मदिन पर ज़्यादा तंदुरुस्त बनें। जब पानी बहता रहता है तो वह स्वस्थ और निर्मल रहता है, जब वह रुक जाता है तो वह खराब हो जाता है। इसी प्रकार से जीवन अगर तंदुरुस्त बनाना है तो शरीर को सदा कार्यरत रखना होगा। व्यायाम की वजह से हमारा शरीर में खुश रहने के लिए आवश्यक हार्मोन्स तैयार होने लगते हैं। छठा, हंसी। हंसी खुशी की मदद से दोस्त बनते हैं और इसी के साथ शांति भी मिलती है। छोटी-छोटी चीज़ों में भी आनंद मिलता है। एक बात सदा ध्यान में रखना चाहिए कि वर्तमान पल में अनंत संभावना है। सातवां, कुदरत के साथ जुड़े रहना। आज के युग में भले ही लोग शहर में रहते हों, फिर भी हमारा जीवन कुदरत के साथ रहने के हिसाब से बना है। इसलिए बीच-बीच में कुदरत के साथ रहकर हमें अपनी बैटरी चार्ज करते रहना चाहिए। आठवां, धन्यवाद दें।
आपके जिन पूर्वजों ने आपको शुद्ध खाना और हवा दिया है, उनको धन्यवाद दें। आपके परिवार और दोस्तों ने आपको जीवन जीने की और इसे खूबसूरत बनाने की शक्ति दी है, उन्हें दिन में कम से कम एक बार धन्यवाद दें। आपको पता चलेगा कि आपकी खुशी की तिजोरी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। नौवां, वर्तमान में जिएं। भूतकाल के बारे में दुख करना और भविष्य की चिंता करना छोड़ दीजिए। हमारे पास सिर्फ वर्तमान है, उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा लीजिए और उस पल को अविस्मरणीय बना दीजिए। दसवां, अपने IKIGAI के हिसाब से जीवन जिएं। हम सभी के अंदर एक प्रेरणा छुपी होती है। हम में से सभी के पास कुछ न कुछ विशेष चीज़ होता है और वह चीज़ जीवन के अंत तक आपको प्रेरित करती रहती है। इसीलिए अपना IKIGAI ढूंढिए और उसी के हिसाब से अपना जीवन जिए। तो दोस्तों, ये IKIGAI किताब से 10 सबसे महत्वपूर्ण सीख थी, लेसन्स थे। आपको यह वीडियो कैसा लगा? अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।